Hello guys and welcome back to this video. तो गाइस प्रीवियस वीडियो में हमने अपने फेवरेट song फ्रेगमेंट के अंदर अपने सॉन्ग्स को ऐड किया था। तो जैसे कि अगर हम अपने यहाँ पे फेवरेट song पे टैप करते हैं तो हम यहाँ पे song को प्ले कर सकते हैं। तो इस वीडियो में गाइस हम functionality इनेबल करेंगे कि जैसे कि यूजर को अपना फेवरेट song डिलीट करना हो, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे सॉन्ग्स हैं। अब यूजर ने सपोज करो इस song को भी ऐड कर दिया है जो कि डूम वाला song है, एंड यूजर चाहता है कि इस song को डिलीट करना चाहता है, तो लॉन्ग प्रेस करके हम इस पर्टिकुलर song को डिलीट कर सकते हैं। तो ये functionality हमारे को यहाँ पे इनेबल करनी है। तो उसके लिए हमारे को सबसे पहले यहाँ पे एक शो डायलॉग मेथड क्रिएट करना होगा। हम यूजर को एक अलर्ट डायलॉग डिस्प्ले करेंगे जिसके थ्रू यूजर अपना song डिलीट कर सकता है। तो यहाँ पे हमारे को एक प्राइवेट मेथड क्रिएट करना है बिकॉज ये सिर्फ इसी क्लास के अंदर एक्सेसिबल रहेगा। तो यहाँ पे मैं इस मेथड का नाम देता हूँ शो डायलॉग, एंड देन इसके बाद इसकी हम ब्रैकेट स्टार्ट करते हैं और इसके अंदर हम इसकी बॉडी को भी स्टार्ट करते हैं। देन ये जो मेथड है कुछ पैरामीटर एक्सपेक्ट करेगा। तो पहला होगा फाइनल टाइप का, तो फाइनल हम यहाँ पे इसको देंगे स्ट्रिंग। ओके, तो ये हमारा यहाँ पे स्ट्रिंग एक्सपेक्ट करेगा एक मेथड ये हमारा। एंड देन इसके बाद हम यहाँ पे कॉमा स्पेसिफाई करेंगे। देन इसके बाद हम यहाँ पे यूज करेंगे फाइनल, और यहाँ पे हम अपने जो वेरिएबल का नाम दे देते हैं जो कि होगा इंडेक्स। तो हमें song का इंडेक्स है उसके हिसाब से हम वैल्यूज को डिलीट करेंगे। एंड देन इंट पोजीशन, कि अब यहाँ पे पोजीशन हम इसलिए दे रहे हैं क्योंकि हो सकता है कि जो यूजर ने जो song है करंटली प्लेइंग song को हम डिलीट नहीं करेंगे। मीन्स जो भी मान लीजिए जैसे कि अब अगर ये song अभी प्ले हो रहा है, जैसे कि एओ म्यूजिक प्ले हो रहा है, तो हम इस song को डिलीट नहीं कर सकते। अगर हम इस पे like long click listener select करते हैं अपने लॉन्ग आइटम क्लिक लिसनर, तो हमें इस song को डिलीट नहीं करना जो कि करंट प्लेइंग song है। दैट इज द रीजन हम यहाँ पे पोजीशन का कंसेप्ट यूज कर रहे हैं। अब यहाँ पे मैं यूज करता हूँ अलर्ट डायलॉग, ये हमारा अलर्ट डायलॉग, एंड देन इसके बाद यहाँ पे डॉट हमारे को यूज करना है बिल्डर, क्योंकि हमारे को अलर्ट डायलॉग को बिल्ड करना है, तो बिल्डर का ऑब्जेक्ट यूज करेंगे, देन न्यू, एंड देन यहाँ पे फिर से मैं यूज करूंगा अलर्ट डायलॉग डॉट बिल्डर। और यहाँ पे आपको सबसे पहले गेट कंटेक्स्ट स्पेसिफाई करना है। तो ये हो गया हमारा गेट कंटेक्स्ट, एंड देन इसके बाद आपको इसको कर देना है टर्मिनेट। एंड आफ्टर दैट यहाँ पे आपको यूज करना है बिल्डर, जो कि ऑब्जेक्ट आपने ऊपर क्रिएट किया है। इस बिल्डर का यूज करते हैं हम सेट करेंगे टाइटल, तो गेट स्ट्रिंग, तो यहाँ पे आपको स्ट्रिंग स्पेसिफाई करना होगा। तो यहाँ पे मैं स्ट्रिंग सबसे पहले यहाँ पे दो ऐड करता हूँ, क्योंकि हम डायरेक्टली यहाँ पे पैरामीटर्स के अंदर स्ट्रिंग को स्पेसिफाई नहीं कर सकते because we need to follow a proper approach. तो इसको यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ, स्ट्रिंग्स को ओपन करता हूँ और यहाँ पे डुप्लीकेट करता हूँ, और यहाँ पे मैं इसको नाम देता हूँ like delete, and then similarly एक और बार मैं इसको डुप्लीकेट करूंगा और यहाँ पे इसको मैं दे दूंगा Like येस, और यहाँ पे मैं इसको देता हूँ Like डिलीट, तो ये हो जाएगा हमारा येस। एंड फाइनली एक और बार इसको मैं डुप्लीकेट करूंगा और ये हो जाएगा हमारा नो, कि हम song को डिलीट नहीं करना चाहते, तो इसको मैं नो कर देता हूँ, उसको कैपिटल वाई कर देता हूँ और यहाँ पे इसको कैपिटल डिलीट कर देता हूँ। तो ये मैंने स्ट्रिंग्स यहाँ पे ऐड कर दिया। वापस आते हैं यहाँ पे गेट स्ट्रिंग पे, यहाँ पे आपको टाइटल सेट करना है, तो टाइटल आप यहाँ पे और पूरा फंक्शन यहाँ पे लिख देते हैं, do you want to delete. तो यहाँ पे इसको मैं पूरा लिख देता हूँ Like, आप और अच्छे से यहाँ पे मैसेज डिस्प्ले करा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे यूज करता हूँ स्ट्रिंग डॉट, और यहाँ पे अब हम यूज करेंगे डिलीट, जो कि हमने टेक्स्ट स्पेसिफाई कर रखा है। अब हमारे को यहाँ पे मैसेज भी सेट करना है, तो यहाँ पे मैं डॉट यूज करता हूँ और देन यहाँ पे यूज करता हूँ सेट टाइटल, और गेट स्ट्रिंग फिर से यूज करूंगा, और मैसेज भी मैं यहाँ पे स्ट्रिंग ही स्पेसिफाई कर दूंगा, जो कि होगा हमारा डिलीट। एंड देन फिर से यहाँ पे मैं यूज करूंगा सेट कैंसिलेबल, तो कैंसिल करने के लिए हमारे को उसको ट्रू सेट करना है कि हम उसे डायलॉग को कैंसिल कर सकें।
Then इसके बाद यहाँ पे यूज़ करेंगे सेट नेगेटिव बटन तो हमारे अलर्ट डायलॉग में दो बटन होते हैं, एक होता है नेगेटिव एक होता है पॉजिटिव तो आर डॉट यहाँ पे स्ट्रिंग यूज़ करेंगे और देन यहाँ पे इसको यूज़ करेंगे नो और न्यू डायलॉग इंटरफेस यहाँ पे क्रिएट करेंगे। अब हम यहाँ पे देख सकते हैं मेथड ओवरराइड हो चुका है। देन यहाँ पे हम यूज़ करेंगे सेट पॉजिटिव बटन तो आपको पॉजिटिव बटन भी सेट करना है। पॉजिटिव बटन एंड देन यहाँ पे हम यूज़ करेंगे आर डॉट स्ट्रिंग और जो हमारे को यूज़ करना है वो है string yes similarly new dialog interface यहाँ पे क्रिएट करेंगे और ऑन क्लिक लिसनर ऑटोमेटिकली हमारे को यहाँ पे मिल जाएगा। इसके बाद इसको कर देते हैं यहाँ पे टर्मिनेट और इस ऑन क्लिक के अंदर अब हम code को स्पेसिफाई करेंगे तो सबसे पहले फेवरेट ऑपरेशंस का यहाँ पे मेथड कॉल करेंगे, जो कि रिमूव song है, और उसको हमारे को एक पैरामीटर भेजना है, जो कि होगा इंडेक्स किस song को हमें रिमूव करना है तो ये song मेथड हमारे फेवरेट ऑपरेशंस क्लास के अंदर एग्जिस्ट करता है। आफ्टर दैट इसके बाद हमारे को जो हमारा क्रिएट डेटा पार्स जो कि हमारा इंटरफेस का ऑब्जेक्ट है फुल song लिस्ट उसको हमारे को चेंज करना है तो song लिस्ट डॉट और यहाँ पे हमारे को पोजीशन स्पेसिफाई करनी है। एंड आफ्टर दैट यहाँ पे आपको यूज़ करना है सेट कंटेंट क्योंकि कंटेंट दोबारा से चेंज हो जाएगा। दैट इज़ रीजन इसके बाद अभी हमारे को यहाँ पे और code को स्पेसिफाई करना है टू शो द डायलॉग तो यहाँ पे यूज़ करते हैं alert dialog then alert dialog और इसके बाद यहाँ पे यूज़ करेंगे बिल्डर डॉट क्रिएट ताकि हमारा डायलॉग क्रिएट हो सके। एंड इसके बाद यूज़ करेंगे अलर्ट डायलॉग जो कि ऑब्जेक्ट बना उसको कर देंगे शो तो उसके थ्रू हमारा यहाँ पे अलर्ट डायलॉग मेथड हो जाएगा क्रिएट जो कि डायलॉग शो करेगा यूज़र को ऑप्शन देगा कि song को डिलीट करना चाहता है यूज़र की नहीं। इसके बाद हमारे को यहाँ पे एक और मेथड को क्रिएट करना है, जो कि होगा एक्चुअल में डिलीट तो यहाँ पे यूज़ करते हैं प्राइवेट जो कि कंडीशन के बेस पे डिलीट करेगा। तो यहाँ पे मैं इसको नाम देता हूँ लाइक डिलीट ऑप्शंस तो डिलीट ऑप्शन ये हमारा यहाँ पे मेथड है, जो कि एक्चुअल में हमारा song को डिलीट करेगा डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशन तो यहाँ पे इसको हमारे को एक पैरामीटर देना है पोजीशन जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो पोजीशन है, वो हमारे को यूज़ करने की करंटली जो song प्ले हो रहा है उसको हमें डिलीट नहीं करना। अगर बाकी हमें song को डिलीट करना है position is equal not equal to create data parsed अगर उसके इक्वल नहीं है तो यहाँ पे हमारे को स्पेसिंग देनी है। Create data parse dot get position यहाँ पे कॉल करना है। अगर ये कंडीशन है देन यहाँ पे शो डायलॉग शो डायलॉग आपको कॉल करना है और song लिस्ट तब हमारे को डायलॉग शो करना है। अगर जो करंटली song प्ले जो हो रहा है वो एक्चुअली में यूज़र ने सेलेक्ट नहीं किया करंटली प्लेइंग song को हमें डिलीट नहीं करना, उसके बाद हमें डिलीट करना है। तो यहाँ पे फिर से मेरे को पोजीशन स्पेसिफाई करनी है और यहाँ पे हमारे को प्रोवाइड करना है गेट पाथ क्योंकि हमारे को पाथ ही रिमूव करना है। गेट पाथ और कॉमा स्पेसिफाई करके हमें पोजीशन स्पेसिफाई कर देनी है। आफ्टर दैट एल्स ब्लॉक में हमारे को उसका रिवर्स करना है तो यहाँ पे इफ़ को बंद करते हैं और यहाँ से एल्स ब्लॉक स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे रिवर्स फॉर्म में होगी तो ये होगी एल्स एंड देन इसके बाद यहाँ पे हमारे को टोस्ट डिस्प्ले कराना है। अगर हमारा करंटली जो song प्ले हो रहा है, अगर वो यूज़र उसको डिलीट करने की कोशिश कर रहे हैं तो हमारे को टोस्ट डिस्प्ले कराना है। यहाँ पे आपको अब यहाँ पे स्पेसिफाई करना है गेट कंटेक्स्ट क्योंकि हम फ्रेगमेंट के अंदर हो, यहाँ पे जो टेक्स्ट डिस्प्ले कराना है वो है यू कांट डिलीट तो यहाँ पे मैं टेक्स्ट स्पेसिफाई कर देता हूँ। यहाँ पे गाइस मैंने एक टेक्स्ट डिस्प्ले करा दिया you can't delete the current song तो ये हमारा यहाँ पे मेथड हो जाए अब इस मेथड को हमें कॉल करना है। तो हम यहाँ पे अपने लिस्ट व्यू पे item set on click listener set कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमारे को लिस्ट व्यू पे set on item long click listener भी सेट करना है। तो यहाँ पे यूज़ करेंगे list view dot set on item तो यहाँ पर देख सकते हो आइटम आ रहा है तो आइटम भी आपको यहाँ पे लिखना है आइटम लॉन्ग क्लिक लिसनर ये आ चुका है हमारा। और देन आपको यहाँ पे new adapter view dot on item click listener आप स्पेसिफाई करोगे देन ये पूरा code यहाँ पे आ चुका है। और देन यहाँ पे आपको जो मेथड कॉल करना है वो करना है delete operation means delete option method को कॉल करना है और पोजीशन यहाँ पे भेजनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पोजीशन नहीं आ रहा पैरामीटर जो है आई हमारी है, यही हमारी पोजीशन है, जिसको यहाँ पे मैं चेंज कर देता हूँ पोजीशन और देन मैं यहाँ पे अपना ये पैरामीटर स्पेसिफाई कर देता हूँ और यहाँ पे कर देते हैं ट्रू क्योंकि हमारा जो मेथड है वो एक्चुअली हमने सेट करा है मीन्स इसको कॉल कर रहे हैं तो यहाँ पे सेट कर देते हैं ट्रू तो ये हो चुकी है गाइस कोडिंग हमारी कंप्लीट अब इसके बाद मैं application को रन करता हूँ और देखते हैं हमारा क्या ये code वर्क कर रहा है या नहीं। तो आप देख सकते हो ये हमारी application हो चुकी है लॉन्च तो जैसे मैं फेवरेट song पे जाता हूँ यहाँ पे इस पर लॉन्ग प्रेस करता हूँ देन आप देख सकते हैं यहाँ पे डायलॉग आ रहा है, पर यहाँ पे हमारा जो यस और नो है वो हमें विजिबल नहीं हो रहा। तो वो इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि जो ये डायलॉग होता है, हमारा जो अलर्ट डायलॉग होता है, ये बाय डिफ़ॉल्ट हमारा मीन जो भी इसको, जो भी इसको अपना यस और नो बटन की जो कलरिंग करनी होती है तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे कलर एक्सेंट को यूज़ करता है। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, हमारे को एक स्टाइल स्पेसिफाई करना होगा कस्टम स्टाइल जो कि ओवरराइट करेगा और हमारे को उसको अपने अलर्ट डायलॉग के ऊपर अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पे मैं आते हैं, हम स्टाइल डॉट xml फ़ाइल में आते हैं। तो अगर अभी यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो जो song है वो डिलीट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हमारा यस बटन होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे song डिलीट हो गया। बट क्योंकि हमारा यहाँ पे जो टेक्स्ट है, जो यस और नो बटन है वो विजिबल नहीं है तो हमारे को यहाँ पे एक स्टाइल डिफाइन करना होगा। तो स्टाइल तो इसका मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ लाइक अलर्ट डायलॉग तो यहाँ पे आप अलर्ट डायलॉग यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे एक्चुअली डॉट आ गया तो अलर्ट डायलॉग और यहाँ पे मैं इसको देता हूँ लाइक कस्टम तो यहाँ पे कस्टम हम कस्टम थीम अप्लाई कर रहे हैं मीन स्टाइल अप्लाई करें हमारे अलर्ट डायलॉग पे। और यहाँ पे पेरेंट आपको स्पेसिफाई करना है देन थीम यहाँ पे स्पेसिफाई करनी है थीम एंड देन यहाँ पे यूज़ करेंगे डॉट ऐप कॉम्पैक्ट डॉट और फिर यहाँ पे आपको यूज़ करना लाइट डॉट और आपको यहाँ पे डायलॉग यूज़ करना है not dark action bar it's actually dialog तो ये थीम हम यहाँ पे यूज़ करेंगे और उसके बाद इसको हम क्लोज कर देते हैं। तो ये पर्टिकुलर थीम हमें कॉल करनी होगी हमारे पर्टिकुलर जो कि हमारा है अलर्ट डायलॉग तो यहाँ पे आते हैं वापस से नीचे की तरफ़। और यहाँ पे हम अपना जहाँ पे बिल्डर है तो यहाँ पे हमारे को एक्स्ट्रा एक और पैरामीटर भेजना है, जो कि होगा आर डॉट स्टाइल डॉट और हमारा जो हमें थीम कॉल करनी है तो ये जो हमारी थीम है उसका नाम है लाइक ऐप तो देखते हैं action bar alert dialog custom ये थीम हमारी जो हमने क्रिएट की है, जो कि यहाँ पे हमने क्रिएट किया। अब इसके बाद मैं दोबारा से application को रन करता हूँ। इससे होगा कि, कि हमारा जो टेक्स्ट है वो एक्चुअली में ब्लैक डिस्प्ले होगा या ग्रीन डिस्प्ले होगा तो मेरे हिसाब से यहाँ पे ग्रीन डिस्प्ले होगा, जो डिफ़ॉल्ट थीम होगी हमारे डायलॉग की वो अप्लाई होगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी application फिर से लॉन्च हो चुकी है। तो जैसे ही मैं इस पर लॉन्ग आइटम क्लिक प्लेस करता हूँ तो आप देख सकते हो ये यहाँ पे हमारा डायलॉग आ गया है, do you want to delete. तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है नो, तो आपका जो song है वो डिलीट नहीं होगा। और आपको डिलीट करना है तो आप इससे फिर से you can't delete the current song. तो अगर ये आपको याद होगा तो ये song मैंने प्ले किया था, तो आप देख सकते हो अब ये song को मैं डिलीट नहीं कर सकता अगर इसमें मैं लॉन्ग क्लिक प्लेस करता हूँ। तो आप देखो अगर मैं इस पर लॉन्ग आइटम क्लिक लिसनर, तो ये आप देख सकते हो you can't delete the current song. तो आप देख सकते हो दो बार यहाँ पे आया क्योंकि दो बार मैंने इस पर क्लिक सेट किया था। अब इसको मैं करता हूँ तो ये डिलीट हो जाएगा, लेकिन अगर इसको प्ले करता हूँ, पॉज करता हूँ और इसको फिर मैं डिलीट करने की कोशिश करता हूँ, देन आप देख सकते हो you can't delete the current song. तो अगर मैं इसको डिलीट करूँगा अब तो ये यहाँ पे हमारा डिलीट हो जाएगा। तो परफेक्ट गाइस, अब हमारी application हो चुकी है पूरी तरीके से कंप्लीट। अब जो नेक्स्ट फीचर हमें ऐड करना है वो ये है कि जब हम इस बैक बटन पे क्लिक करें तो हम चाहते हैं कि जो हमारा म्यूजिक है वो भी स्टॉप हो जाए।
क्योंकि अगर यूज़र को बैकग्राउंड में म्यूज़िक को ले जाना हो तो वो सिर्फ़ होम बटन को प्रेस करके बैकग्राउंड में म्यूज़िक को ले जा सकता है। तो इस फीचर को हम नेक्स्ट वीडियो में ऐड करेंगे। So that's it for this video guys I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर Like करना Share करना अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर नहीं तो चैनल को Subscribe भी कर लेना। बेल आइकन भी दबा देना ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही मैं नई वीडियो अपलोड करता हूँ। और गाइस ज़रूर Comment करके बताना कि आपको ये सीरीज़ कैसी लगी है। अगर आपको सीरीज़ अच्छी लगी तो डेफिनेटली इस सीरीज़ को कम से कम पंद्रह से सोलह लाइक ज़रूर देना। So thank you for watching guys see you in the next video.